ये रहे आपके सब प्रश्न पत्र वाइटनर का उप्योग करना मना है यदि किसी भी विद्यार्थी के पास हो तो क्रिपया मेरे पास जमा कर दें सभी को शुब कामना है समय समाप्त क्रिपया अपनी उत्तर पुस्तिकाएं जमा कर दें मैम, वाइटनर का इस्तिमाल करना क्यों मना है? वाइटनर एक हानिकारक पदार्थ है. इसको सूंगने से दिमाग और तंत्रे का तंत्र पर पुरा असर पड़ता है. ये ड्रग लेने की लद को भी बढ़ावा देती है. हमारी सरकार ने 18 साल से कम उम्र के बच्चों के द्वारा करेक्शन फ्लूइड वाइटनर आदी का उप्योग करने पर रोक लगा दी है. अच्छा, अब मैं समझा. और अब मैं अपने दोस्तों को भी समझाऊंगा. धन्यवाद मैम. विजय, हमारे स्कूल का जोनल फुटबॉल माच अगले महीने होगा. तुम टीम के बहतरीन खिलाडी हो, लेकिन अभ्यास करने नहीं आते हो. सर मेरी तबियत ठीक नहीं है. मैं कल अभ्यास करूँगा. इर्फान, तुम्हें विजय के बारे में कोई जानकारी है? वह इन दिनों तनाओं में दिखता है, और उसका व्यवहार भी बदल गया है. आप सही कह रहे हैं सर, मैं उससे बात करूँगा. दुकान वाले से कहो कि वह अपनी दुकान यहां से हटा ले. सरकार के आदेशानुसार, 18 साल से कम आयू के व्यक्तियों को तंबाकू उत्पाद बेचना वर्जत है, और शेक्षिक संस्थानों के 100 मीटर के दायरे में भी तंबाकू उत्पाद बेचना वर्जत है. विजय, तुम अकेले क्यों बैठे हो? क्या बात है? इर्फान, मुझे मदद की जरूरत है. तुम्हें तो पता ही है कि मेरी पढ़ाई सही नहीं चल रही है और परीक्षा भी शुरू होने वाली है. इससे मेरा तनाव बढ़ गया है. हाल में, मेरी दोस्ती मेरे पढ़ाउस के कुछ बड़े लड़कों से हो गई है. कुछ दिन पहले उन्होंने मुझे तनाव दूर करने के लिए सिगरेट और कुछ पाउडर जैसी चीज़ दी थी. मैंने वो इस्तिमाल किया और अब उसकी लट लग गई है. वो लड़के मुझे घर से पैसे चुराने और उन्हें देने के लिए कहते हैं. ओहो विजय, ये तो खतरनाग है. मुझे लगता है हमें तुरंट तुम्हारे माता पिता से या टीचर से मदद लेनी चाहिए. धन्यवाद इर्फान. मैं अपने पीटी टीचर से बात करूँगा और रोजाना फुटबॉल का अभ्यास करने की कोशिश करूँगा. विजय, उठ जाओ. क्या किसी को पता है इसे क्या हुआ है? इसने मुझे बताया कि इसके कुछ दोस्तों ने पाउडर जैसा कुछ मादक पदार्थ दिया था. ओ नहीं, ये तो गंभीर मामला है. क्रिपया प्रिंसिपल को बताओ और हम इसे अस्पताल ले चलते हैं. क्रिपया कोई इसके माता-पिता को भी सुचित कर दो. विजय अब खत्रे से बाहर है. हमें इसमें नशा लेने के कुछ शुरुवाती लक्षन दिखें हैं और कुछ दिनों तक इसका इलाज चलेगा. हमें विश्वास है, वो ठीक हो जाएगा. धन्यवार डॉक्टर, आपने मेरे बेटे की जिन्दिगी बचा ली. मैं हमारे आसपास हो रही समाज विरोधी कतिविधियों की शिकायत स्थानिय पुलीस को दर्च कर आऊंगा. ये बहुत अच्छी पहल है. मैं जरूर आउंगी. धन्यवार. सभी नशे को ना कहें और मादक पदार्थों से दूर रहें. मदद के लिए अपने माता-पिता, टीचर या फिर दोस्तों से बात करें और किसी विश्वसनी या व्यक्ती की मदद लें. मैं, आप टीचर और माता-पिता से कुछ कहना चाहेंगी. प्रिय शिक्षक और माता-पिता, कृप्या बच्चों से अपना पन बढ़ाएं और उनसे बात करें. इससे बच्चों का आत्म सम्मान और आत्म विश्वास बना रहेगा. कृप्या उन्हें सामाजिक कामकाज में भाग लेने के लिए प्रूत साहित करें. आईए, हम सब मि कर स्कूल को तंबाकु मुक्त रखने का संकल्पले. धन्यवाद. कि वे बच्चों को ग्यान और कोशल प्रदान करें. जो उनके आत्म सम्मान को बनाई रखने में सहायक होगा. और उनमें जिम्मेदार नागरिक बनने की क्षमता का विकास करें. बिद्यार्तियों को बुरी आदत में सांस देने वालों से दूर रहना चाहिए. और जरूरत नहीं है. यह हम सब की जिम्मेदारी है कि नशीले बदार्तों की रोक थाम और इस समस्या का निदान करें.